राजस्थान के विधानसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए लगातार कांग्रेस और बीजेपी के दिग्गज नेताओं के बीच आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला देखने को मिल रहा है। इस बीच लगातार कई ऐसे दिग्गज नेता हैं जो चर्चा का विषय बने हुए हैं। वहीं विद्याधर नगर से बीजेपी उम्मीदवार सांसद diya kumari भी इन दिनों लगातार सुर्खियों में हैं। मालूम हो कि diya kumari को लेकर लंबे वक्त से चर्चाएं हो रही हैं कि इस बार पार्टी हाईकमान उन्हें मुख्यमंत्री पद की दावेदारी के लिए आगे कर सकते हैं। और इसी बीच देखा जाए तो diya kumari डंके की चोट पर अपनी बात रखती हुई भी देखी जा रही हैं। उन्होंने नरपत राजवी के विरोध से लेकर ईआरसीपी तक अब अपनी बात रखी है। उन्होंने कांग्रेस खेमे के अंदरूनी कलह पर भी खुलकर अपनी बात रखी है। दरअसल आपको बता दें कि विद्याधर नगर सीट पर नरपत सिंह राजवी की बजाय उन्हें उम्मीदवार बनाए जाने के विरोध को उन्होंने ये कहते हुए खारिज कर दिया कि ऐसी चीजें होती रहती हैं, ये हर चुनाव में होता है, पार्टी एक परिवार की तरह काम करती है और जल्द ही सब कुछ ठीक हो जाएगा। आपको बता दें कि बीजेपी ने भैरव सिंह शेखावत के दामाद और पांच बार के विधायक नरपत सिंह राजवी को उनकी वर्तमान विद्याधर नगर सीट से टिकट नहीं दिया और पार्टी ने यहां पर diya kumari को मैदान में उतार दिया है। इसी के चलते उन्होंने यहां पर खुलकर अपनी बात रखी। लेकिन दूसरी ही तरफ सीएम अशोक गहलोत और पूर्व डिप्टी सीएम SachinPilot के बीच की खींचतान का भी उन्होंने जिक्र किया। उनका कहना रहा कि पता नहीं वे क्या बात कर रहे हैं, क्या सपना देख रहे हैं। राजस्थान के लोग पिछले पांच साल में पूरी तरह से तंग आ चुके हैं। उनकी आंतरिक लड़ाई के कारण राजस्थान में कोई काम नहीं हुआ। पिछले छह महीनों में कांग्रेस ने राजस्थान के लोगों को लुभाने की बहुत कोशिश की। बीजेपी यहां पर लगातार हमलावर होती हुई नजर आ रही है। साथ ही साथ उन्होंने आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नेतृत्व वाली सरकार ने चुनाव से पहले कई घोषणाएं और वादे करके अति कर दी है, लेकिन कुछ भी धरातल पर नहीं दिख रहा है और जनता को इसका लाभ नहीं मिला है। आप यानी कि गहलोत सरकार अंतिम तीन चार महीनों में घोषणाएं करके लोगों को मूर्ख नहीं बना सकते। जनता बहुत समझदार है और सोच समझकर वोट देती है। उनके पास समय था लेकिन उन्होंने इसका उपयोग नहीं किया। अब ऐसी बातें करना सही नहीं है, इससे कुछ नहीं होगा। इस तरह से diya kumari ने अपनी बात रखी है। मालूम हो कि सवाई माधोपुर से विधायक रह चुकी हैं diya kumari और फिलहाल राजसमंद से लोकसभा सीट से सांसद हैं और अब बीजेपी ने उन्हें उम्मीदवार बना दिया है।
ऐसे में यहाँ पर diya kumari ने यह भी कहा कि चुनाव के दौरान कई मुद्दे सामने आते रहते हैं, लेकिन उन पर ध्यान केंद्रित करने की बजाय सामूहिक ध्यान राज्य में भाजपा सरकार बनाने पर होना चाहिए। 25 नवंबर को राजस्थान विधानसभा चुनाव में महिलाओं पर अत्याचार, कानून व्यवस्था की विफलता, पेपर लीक, बेरोजगारी और महंगे पेट्रोल डीजल आदि कुछ प्रमुख मुद्दे हैं जिनको वह आने वाले दिनों में अपनी आम सभाओं में प्रमुखता से जरूर उठाएंगी। कांग्रेस सरकार ने बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया, अब तक उन्होंने आ, कुछ भी नहीं किया, किसी को नहीं दिया। उन्होंने आम लोगों के लिए कुछ नहीं किया। उन्होंने बड़े-बड़े दावे किए, लेकिन हकीकत में किसी को इसका लाभ नहीं मिला। तो फिलहाल देखा जाए यहाँ पर diya kumari ने इस तरह से अपनी बात रखी और ईआरसीपी के मुद्दे पर उनका कहना रहा कि केंद्र को दोष देना बहुत आसान है, लेकिन राज्य सरकार को अपनी कमियां स्वीकार करनी चाहिए। परियोजना की विस्तृत परियोजना रिपोर्ट राज्य की पिछली भाजपा सरकार ने तैयार की, इससे परियोजना पर उनकी पार्टी की सोच का पता चलता है। मालूम हो कि SachinPilot ने ईआरसीपी का मुद्दा उठाया था और उनका कहना रहा था इसी मुद्दे को लेकर कि ईआरसीपी की मांग जो उन्होंने उठाई है वो केंद्र की मोदी सरकार को पूरी करनी चाहिए। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में यहाँ पर क्या कुछ काम पूरे किए जाएंगे बीजेपी की तरफ से। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।